नमस्कार, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं The Lallantop Show. Mumbai के तट के करीब एक क्रूज पर एनसीबी की रेड क्या पड़ी, हम महीने भर के लिए मुंबई से आने वाली खबरों से बंद से गए, क्योंकि आरोपियों में से एक थे शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान। फिर एनसीबी नेता और महाराष्ट्र कैबिनेट में मंत्री nawab Malik ने एनसीबी के मुंबई जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। आर्यन की रिहाई और इस मामले से समीर वानखेड़े के हट जाने के बाद ये मामला खबरों से बाहर चला जाता, लेकिन तभी nawab Malik ने इस पूरे मामले में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis को खींच लिया। इसने नवाब की भाजपा के साथ चल रही परोक्ष खटपट को प्रत्यक्ष में बदल दिया और अब शुरू हो गई है ऑल आउट वॉर। चिंता मत कीजिए, गोला बारूद इस्तेमाल नहीं हो रहा है। दोनों तरफ नेताजी हैं तो बोल बोल कर काम चला रहे हैं। कोई किसी के संबंध ड्रग्स कारोबार से ढूंढ रहा है तो कोई सामने वाले को underworld से जुड़ा बता रहा है, कोई हाइड्रोजन बॉम्ब फोड़ रहा है। तो आज दिन की बड़ी खबर में हम इसी बतौलेबाजी की बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हैं सुर्खियां और सुर्खियों से पहले पेश है आपके लिए एक तस्वीर। अगले साल उत्तर प्रदेश में चुनाव है, सब अपने अपने तरह से प्रचार प्रसार में लगे हुए हैं। तस्वीर में ये जो आप लाल हरे रंग की शीशी में इत्र देख रहे हैं, इसे आज समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव ने लॉन्च किया। अखिलेश ने कहा कि ये इत्र लोगों को समाजवादी विचारधारा की याद दिलाएगी। इसी खुशबू का असर 2022 में दिखाई देगा। इस इत्र को कन्नौज से समाजवादी पार्टी के एमएलसी पंपी जैन ने तैयार किया है। अब इस इत्र की खुशबू का कितना असर 2022 के चुनाव में होगा ये तो समय ही बता सकता है, लेकिन ये शीशी बताती है कि हमारे देश में राजनीति किस किस तरह से और कितने इनोवेटिव तरीके से करने की कोशिश होती रहती है। कलरफुल देश है, कलरफुल राजनीति। अब चलते हैं दिन की सुर्खियों की तरफ। पहली सुर्खी लखीमपुर से है। 3 अक्टूबर को लखीमपुर में हुई हिंसा में किसानों ने स्थानीय सांसद और केंद्रीय गृह राज्य मंत्री ajay mishra teni के बेटे ashish mishra पर किसानों को गाड़ी से कुचलने के साथ साथ फायरिंग करने का आरोप भी लगाया था, जिसके बाद ashish mishra और उसके साथी अंकित दास के 4 लाइसेंसी असलहे पुलिस ने जब्त कर फॉरेंसिक लैब में जांच के लिए भेज दिए थे। अब फॉरेंसिक साइंस लैब की रिपोर्ट में इस बात की पुष्टि होने की खबर है कि इन हथियारों से फायरिंग वाकई हुई थी। इंडिया टुडे के पत्रकार संतोष शर्मा की रिपोर्ट के मुताबिक FSL रिपोर्ट में ashish mishra और अंकित दास के लाइसेंसी हथियारों से फायरिंग की पुष्टि हुई है। हालांकि अभी केवल इन असलहों से फायरिंग की पुष्टि हुई है। ये फायरिंग उसी जगह हुई जिस जगह हिंसा हुई। इसकी पुष्टि के लिए घटनास्थल से बरामद कारतूस के खोखे से मिलान होना अभी बाकी है, जरूरी है। इस मिलान के बाद ही स्पष्ट होगा कि फायरिंग हिंसा के दौरान ही हुई थी। घटना के बाद पुलिस ने ashish mishra की जली हुई थार जीप से 315 बोर के 2 खोखे बरामद किए थे। ashish mishra की जिस राइफल से फायरिंग की पुष्टि हुई है वो भी 315 बोर की ही बताई जा रही है।
दूसरी सुर्खी भोपाल से है। कल रात भोपाल के हमीदिया अस्पताल परिसर के कमला नेहरू बिल्डिंग में आग लग गई। 8 नवंबर की बात कर रहे हैं। इस हादसे में 4 नवजात बच्चों की झुलसने की वजह से मौत हो गई। वार्ड में कुल 40 बच्चे भर्ती थे। 36 बच्चों की जान दूसरे वार्ड में शिफ्ट करके बचा ली गई। आग लगने की वजह का अब तक पता नहीं चल सका है, लेकिन भोपाल नगर निगम ने अस्पताल पर लापरवाही बरतने का बड़ा आरोप लगा दिया है। भोपाल नगर निगम के fire safety officer K S Parihar ने कहा कि कई बार नोटिस देने के बाद भी अस्पताल ने फायर सेफ्टी नॉर्म्स का पालन नहीं किया, न ही फायर सेफ्टी ऑडिट करवाया और न ही एनओसी ली। आग लगने के बाद जब फायर सेफ्टी टीम अस्पताल पहुंची तो वहां फायर सेफ्टी उपकरण चालू नहीं मिले। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने घटना को आपराधिक लापरवाही बताते हुए दोषियों पर कड़ी कार्रवाई की बात कही है। उन्होंने कहा, घटना अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण और हृदय विदारक है। मैंने जांच के आदेश दे दिए हैं। सीएम साहब कह रहे हैं ये लापरवाही आपराधिक लापरवाही है, इसमें जो भी दोषी होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। आपराधिक लापरवाही की बात यहीं खत्म नहीं होती। मध्य प्रदेश से बिहार चलते हैं, जहां जहरीली शराब की वजह से 40 से अधिक लोगों की मौत हो गई। अब तक पश्चिमी चंपारण में 13, मुजफ्फरपुर में 6, गोपालगंज में 17, सिवान में 5, इतने लोगों की मौत हो चुकी है। यह खबर हमारे तक पहुंची है, इससे ज्यादा संख्या हो सकती है, इसकी पुष्टि अभी बाकी है। ये लिस्ट लगातार बढ़ती ही जा रही है। बिहार में 2016 से ही शराब बैन है, उस पर रोक है, लेकिन इसका उन शराब माफियाओं पर कोई असर नहीं पड़ता जो अवैध शराब बनाने और बेचने के काम में लगे हुए हैं। अक्सर बिहार के विपक्षी दल पुलिस प्रशासन की अवैध शराब के धंधे में मिलीभगत का आरोप लगाते रहते हैं, लेकिन इस बार नीतीश सरकार में सहयोगी भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने ही खुले मन से इस बात को स्वीकार किया है। संजय जायसवाल ने कहा कि जहां पुलिस एक्टिव है वहां जहरीली शराब से लोगों की मौत हो रही है, क्योंकि वहां पर फिर लोग चोरी छिपे शराब खरीदने लगते हैं। जहां पुलिस एक्टिव नहीं है वहां पर पुलिस प्रशासन के सहयोग से लोगों को एक नंबर की शराब मिल जा रही है और वहां इस तरह की कोई घटना नहीं हो रही। एक नंबर का मतलब असली शराब, नकली और असली के बीच का फर्क एक और दो नंबर से कर रहे हैं।
कहीं ना कहीं इस पूरी पॉलिसी को पुनः देखने की आवश्यकता जरूर है। जहां पर मजबूती से पुलिस काम कर रही है वहां पर कुछ घटनाएं हो रही हैं, क्योंकि वो लोकल स्तर पर तीन नंबर का काम करने के कारण हो रहा है। जहां घटनाएं नहीं हो रही हैं, खास करके अगर मैं पूर्वी चंपारण की बात करूं, जो मेरा भी लोकसभा क्षेत्र का हिस्सा है, तो जो स्थितियां हैं वह भयावह हैं। कहीं ना कहीं पुलिस प्रशासन का सहयोग से पूर्वी चंपारण में शराब का काम चल रहा है और जहां एक नंबर का शराब प्रशासन के सहयोग से चल रहा है वहां पर जाहिर बात है कि इस तरह की घटनाएं नहीं होती हैं। जहां पर प्रशासन कड़ा है वहाँ पर इस तरह की घटनाएं ज़्यादा हो रही हैं।
संजय जायसवाल ने शराबबंदी की समीक्षा करने की बात भी कही। उन्होंने कहा कि इस कानून की सफलता असफलता की समीक्षा होनी चाहिए, क्योंकि इस कानून को बने छह साल होने को जा रहे हैं। आपने बिहार बीजेपी अध्यक्ष संजय जायसवाल की बात सुनी, अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की बात भी सुन लीजिए।
ये जहरीले शराब के बारे में कह देते हैं कि देख लीजिए कि क्या स्थिति है। हम लोग बार बार कह देते हैं कि अगर गलत चीज को ग्रहण करिएगा तो ये नौबत आएगी। अब अभी भी लोग हैं, हम तो इन लोगों को पूरे अधिकारियों से तो हमारी बातचीत होती जाती है, लेकिन अभी जो ये हो जाएगा, ये पर्व है, इसके बाद हम फिर एक दिन विस्तृत इसकी समीक्षा करने वाले हैं।
ये थी सुर्खियां, अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर पर। Nawab Malik और समीर वानखेड़े के बीच मित्रता के कारण हमने अपने दर्शकों को 27 अक्टूबर 2021 वाले Lallantop Show में तफसील से बता दिए थे। लेकिन एक क्रूज पर ड्रग रेड का ये मामला Nawab Malik बनाम समीर वानखेड़े की जगह अब Nawab Malik बनाम Devendra Fadnavis हो गया है। आज दोनों तरफ से आरोपों की झड़ी लगाई गई। एक नेता और एक अफसर के बीच खींचतान का ये मामला दो नेताओं के बीच खुली बयानबाजी में कैसे बदला, उसके लिए हमें चलना होगा नवंबर महीने की शुरुआत में, पहली तारीख। इस ट्वीट को Nawab Malik और Devendra Fadnavis के बीच झगड़े का प्रस्थान बिंदु माना जा सकता है। एक नवंबर को सुबह आठ बजे के करीब Nawab Malik ने ट्विटर पर एक तस्वीर शेयर करके लिखा, चलो अब बीजेपी और ड्रग पेडलर के रिश्तों पर चर्चा करते हैं। तस्वीर में महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री और महाराष्ट्र विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Devendra Fadnavis की पत्नी amrita fadnavis कथित ड्रग पेडलर jaideep rana के साथ नजर आ रही हैं। Nawab Malik ने ऐसी ही एक और तस्वीर Devendra Fadnavis के साथ भी ट्वीट की, जिसमें राणा उनके साथ नजर आ रहा है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके Nawab Malik ने फिर कहा कि jaideep rana ने amrita fadnavis के river anthem प्रोजेक्ट का फाइनेंशियल हेड वो था, जो फिलहाल ड्रग ट्रैफिकिंग के एक मामले में जेल में बंद है। उसके संबंध Devendra Fadnavis से हैं। महाराष्ट्र में ड्रग्स का कारोबार फडणवीस के कार्यकाल में फला फूला, ऐसे आरोप लगाए Nawab Malik ने। उन्होंने आगे ये कहा कि समीर वानखेड़े को फडणवीस ने ही मुंबई में नियुक्त किया था और वानखेड़े अब मुंबई में ड्रग्स रैकेट के सरगना हैं। Nawab Malik ये कई बार कह चुके हैं कि क्रूज पर पड़ी रेड एक साजिश के तहत हुई और भाजपा की उस चाल का हिस्सा है जिसमें पार्टी बॉलीवुड को मुंबई से बाहर ले जाना चाहती है। तो Nawab Malik इस ट्वीट और अपने आरोपों के साथ लड़ाई एनसीबी के साथ साथ भाजपा के दरवाजे पर ले गए और जब ऐसा हुआ तो प्रतिक्रिया लाजमी थी और वो हुई भी। Nawab Malik की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद Devendra Fadnavis ने भी एक कॉन्फ्रेंस की और कहा कि जो तस्वीरें Nawab Malik ट्वीट कर रहे हैं वो रिवर मार्च नाम के गैर सरकारी संगठन एनजीओ से जुड़ा व्यक्ति है, उसमें दिख रहा है जो उनके साथ। इसी संगठन ने मुंबई river anthem बनवाया। इस शख्स ने कार्यक्रम में सभी के साथ तस्वीरें ली और इसी क्रम में अमृता और उनके साथ भी तस्वीरें क्लिक की गई। Devendra Fadnavis उस टाइम सीएम थे, उनका कहना था कि मेरे साथ बहुत सारे लोग तस्वीरें खिंचाते हैं।
यहां जिस संगठन और कार्यक्रम का जिक्र हो रहा है उसका संबंध मुंबई river anthem से है। Devendra Fadnavis महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रहते हुए एक वीडियो में नजर आए थे। इसमें उनके साथ उनकी पत्नी amrita fadnavis भी थी। इस गाने का मकसद था मुंबई की चार नदियों को पुनर्जीवित करने के लिए समर्थन जुटाना। ये चार नदियां हैं पोईसर, दहिसर, ओशिवारा और मीठी। मुंबई के इलाकों का भी नाम है। इस वीडियो में महाराष्ट्र कैबिनेट के मंत्री दिखाई दिए, मुंबई के प्रशासनिक और पुलिस अधिकारी भी नजर आए। तब महाराष्ट्र के विपक्ष, जिसमें एनसीपी और कांग्रेस दोनों थे, उसने सवाल किया था कि टी सीरीज के इस वीडियो में सूबे के मुख्यमंत्री, मंत्री, अधिकारी और पुलिस अधिकारी कैसे नजर आ रहे हैं। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के आधिकारिक आवास वर्षा में शूटिंग की अनुमति एक निजी कंपनी को कैसे मिल गई? इसके जवाब में महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कार्यालय सीएमओ ने कहा था कि यह सब एक निजी उपक्रम के तहत हुआ, समाज सेवा के मकसद के साथ, और इसमें शासन के खजाने से एक भी पैसा खर्च नहीं किया गया है। वापस लौटते हैं nawab Malik के ट्वीट पर, जहां से ये सब कुछ शुरू हुआ। ट्वीट सामने आने के बाद अमृता ने भी अपना पक्ष रखा था। उन्होंने कहा था कि सचिन गुप्ता और jaideep rana, ये दो लोग थे river anthem के डायरेक्टर और असिस्टेंट, इन्होंने मुंबई की नदियों पर एक गाना बनाया ईशा फाउंडेशन के लिए। इसमें पूरे बॉलीवुड ने अपनी आवाज़ दी। द रिवर मार्च को ये आइडिया पसंद आया और सचिन गुप्ता सहित किसी ने भी इस काम में कोई पैसा नहीं लिया, प्रो बोनो काम किया। तब Devendra Fadnavis ने वादा किया था कि वो दिवाली के बाद nawab Malik के underworld से कथित संबंधों का पर्दाफाश करेंगे और ये सारे सबूत एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार के साथ भी बांटेंगे। तो अब Devendra Fadnavis अपना वादा पूरा कर रहे हैं। आज उन्होंने कर दिया 9 November के दिन। आइए सुने कि अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने nawab Malik को लेकर क्या-क्या आरोप लगाए।
Nawab Malik जी, 2003 में जब यह सौदा शुरू हुआ और 5 में समाप्त हुआ, आप मिनिस्टर थे, तो क्या आप जानते नहीं थे सलीम पटेल कौन है? और सबसे बड़ी बात, मुंबई के गुनहगारों से आपने जमीन क्यों खरीदी? मुंबई में बम विस्फोट करने वालों से आपने जमीन क्यों खरीदी? और ऐसी कौन सी बात थी जिसके कारण ये मुंबई के गुनहगारों ने एलबीएस रोड पर 3 एकड़ की जमीन आपको 20 लाख रुपए में दे दी?
Devendra Fadnavis ने कई आरोप ट्वीट्स के एक सिलसिले में भी लगाए। उनके सभी आरोपों को हम कुछ बिंदुओं में समेटने की कोशिश कर सकते हैं, कुछ पॉइंट्स हैं। फडणवीस का सबसे बड़ा आरोप यह है कि मलिक ने उन्नीस सौ तिरानवे के मुंबई सीरियल ब्लास्ट में दोषी शाहवली खान और Mohd Salim Ishaq Patel से एक जमीन खरीदी। पटेल मुंबई सीरियल ब्लास्ट के मास्टरमाइंड और कुख्यात गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम की बहन हसीना पारकर के लिए काम करता था। ये जमीन सॉलिडस इन्वेस्टमेंट नाम की कंपनी ने खरीदी 20 लाख में, सौदा वैसे 30 का था, दिए 20 ही, जबकि इसकी असल कीमत इस जमीन की जो मुंबई में है वो 3 करोड़ के लगभग है। इस कंपनी में मलिक की पत्नी महजबीन मलिक और बेटा आमिर मलिक डायरेक्टर हैं। पहले नवाब के पास भी इस कंपनी में एक पद था, लेकिन कैबिनेट में मंत्री पद लेते हुए उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया था 2019 में।
Fadnavis ने इस कथित डील से संबंधित कागजात भी जारी किए। Fadnavis ने यह भी कहा कि शाहवली खान ने सीरियल ब्लास्ट के मास्टरमाइंड माने जाने वाले टाइगर मेमन से ट्रेनिंग प्राप्त की थी और धमाकों से पहले बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की रेकी भी की थी। Fadnavis का सवाल है कि Nawab Malik ने इन लोगों के साथ सौदा क्यों किया, जमीन क्यों खरीदी, उनका असल मकसद क्या था। Fadnavis ने कहा कि ऐसी कम से कम चार और लैंड डील्स हैं जो मलिक का संबंध underworld से बताती हैं, लेकिन उनके सबूत जांच एजेंसियों को दिए जाएंगे सीधे। Fadnavis ने साफ किया कि उनकी मलिक या एनसीपी से कोई दुश्मनी नहीं है, वो सिर्फ सच लोगों के सामने रख रहे हैं। वैसे उन्होंने ये भी कहा है कि वो ये सारी चीज़ें जो कंपाइल कर रहे हैं वो एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार को भी देते जाएंगे, जैसा उन्होंने दिवाली से पहले वादा किया था। इस सब के जवाब में मलिक ने कहा कि उन्होंने किसी अपराधी के साथ सौदा नहीं किया, जमीन असली मालिकों से खरीदी गई और कानूनी प्रक्रिया का पालन भी हुआ है इस सौदे में। मलिक के बेटे फराज ने इंडिया टुडे से कहा है कि ज़मीन उसके असली मालिक सलीम पटेल से खरीदी गई है और उस पर अब तकरीबन 400 किराएदार हैं। 2005 तक सलीम पटेल खुद यहाँ किराया लेना आते थे। अगर वो underworld से संबंधित होते या उनका कोई संबंध होता तो पुलिस उन्हें यहाँ आने कैसे देती, आते तो वो जाते कैसे। Nawab Malik ने भी अब Devendra Fadnavis की ही तरह एक और वादा किया है। वादा ये कि वो 10 नवंबर को Fadnavis पर एक हाइड्रोजन बॉम्ब गिराएंगे और underworld से Fadnavis के संबंधों को उजागर करेंगे।
कोई underworld के दबाव में या किसी बम ब्लास्ट के आरोपी से ये प्रॉपर्टी हमने खरीदी नहीं। ये पूरी तरह से हम किराएदार थे। जो जगह की मालकिन थी वो चाह रही थी कि आप ये मालकी हक ले लो और हमने उनसे लिया। जो खान फैमिली थी, पठान फैमिली, जो वहाँ के वॉचमैन थे, उन्होंने अपना सात बारह पे नाम चढ़वा लिया था, उसे सरेंडर करने के लिए उन्हें पैसा देने का काम किया। और ये सच्चाई को देवेंद्र जी ने राई का पर्वत बनाने की कोशिश की।
तो अब हम हाइड्रोजन बॉम्ब का इंतजार करेंगे, जब गिरेगा तब गिराने वाले और झुलसने वालों की जानकारी आपके साथ बांटेंगे। लेकिन एक बात हम अभी से आपको बता सकते हैं, वो ये कि महाराष्ट्र जैसे साधन संपन्न राज्य में सत्ता की लड़ाई आने वाले कुछ दिनों में और निचले स्तर पर गिरने वाली है। एक पार्टी है जो हार का गम भुला नहीं पा रही है, दूसरी तरफ वो पार्टी है जो सत्ता में रहकर भी विपक्ष वाले बर्ताव पर ही अब भी अड़ी हुई है, आमादा है। इस लड़ाई से कंटेंट तो भरपूर निकल रहा है, मनोरंजन भी हो रहा है हम सबका, आपका भी, लेकिन क्या अपने जनप्रतिनिधियों को हम एक दूसरे पर कीचड़ उछालने के लिए चुनते हैं, या आपको सोचना चाहिए, या उनके पास कोई और काम भी होना चाहिए इस बतौलेबाजी के अलावा? इस बात पर सोचिएगा। अब चलते हैं हम शो के आखिरी सेगमेंट में, जिसका नाम है कुकी राय। आज हमने कोई पोल नहीं करवाया था, आज हमने लोगों से पूछा था कि वो Nawab Malik वर्सेस Devendra Fadnavis मामले पर क्या सोचते हैं। आप अपनी राय हमें बता सकते थे कू करके, कमेंट बॉक्स में बता सकते थे, hashtag L T show on Koo के साथ बता सकते थे। आज जो रिस्पॉन्स आए हैं उन्हें हम किन्हीं वजहों से शो में शामिल नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन हम आपसे दिली अपील कर रहे हैं कि ज़रूर अपनी बातें आप काफ़ी वोकल होकर के कू पे रखिए।
मेहनत करके रिसर्च करके चीज़ें लिखी हैं ताकि हमें भी उसे शो में शामिल करने में मज़ा आए। एल टी शोन कू के साथ आप कू करके आप अपनी बात बता सकते हैं, हम उसे भी The Lallantop Show में आने वाले समय में शामिल करेंगे। प्लीज़ ऐसा कीजिए और जब तक कि ऐसा हो नहीं जाता है तब तक के लिए हम आपसे लेते हैं विदा। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी The Lallantop Show के, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, देखते रहिए The Lallantop.